तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं पैसे की, पैसा यानी मनी। और इस पूरे वीडियो का कॉन्सेप्ट मैंने लिया है बहुत ही फेमस बुक के राइटर की जो दूसरी बुक है उससे। अब आप गेस कर सकते हैं कौन से फेमस राइटर है। मेरे पास उनकी बुक है rich dad poor dad, Robert T Kiyosaki साहब है ये। और ये पूरा मैं दिखा देता हूँ, एडिटर साहब से बोलूंगा आपको दिखाएंगे। लेकिन इस बुक से ये वीडियो नहीं है, क्योंकि इस बुक से पे हजारों वीडियो आज की डेट में आ चुकी है। मैं जो आज वीडियो दे रहा हूं आपको और जो कंटेंट मैं लेके आया हूं वो इनके rich dad's cash flow quadrant, ये जो rich dad cash flow quadrant है इससे लेके आया हूं। और इसमें लिखा हुआ है गाइड टू फाइनेंशियल फ्रीडम। अब फाइनेंशियल फ्रीडम की अगर हम बात करते हैं तो इसका एक ही मतलब है कि एक लिमिट के बाद आपको इस बात की चिंता ना रहे कि कहीं मेरी गाड़ी का टायर खराब हो गया तो टायर को बदलना है यार, एक अननेसेसरी इस महीने में खर्चा बढ़ जाएगा। मेरा मोबाइल टूट गया है, मैं मुझे नया मोबाइल लेना है, अननेसेसरी इस महीने में मेरा बीस हज़ार से लेके दस हज़ार से लेके पचास हज़ार तक जो भी आप मोबाइल लेते हैं उसको लेना पड़ेगा। सो फाइनेंशियल फ्रीडम की बात करते हैं। इस पूरे बुक, पूरे आज के वीडियो में मैं बहुत छोटी-छोटी चीज़ें आपको डिस्कस करूंगा जो आपको रिलेट करेगी। And at the end of the video I hope I will able to ignite your mind. आपके माइंड में मैं थोड़ा बहुत कुछ कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करूंगा कि जिससे आप पैसे को बेहतर ढंग से समझ सकें, पैसे पे बेहतर ढंग से काम कर सकें। शायद आपका जो थॉट प्रोसेस है, सोचने की जो प्रक्रिया है, वो बेटर हो जाए। तो चलिए इस वीडियो में शुरू करते हैं और एक कोट से स्टार्ट करता हूं जहां पे पुअर डैड यानी highly educated and yet poor dad जो आ, बोला है राइटर के, उनका एक स्टेटमेंट है, I am not that interested in money, I will never be rich, I I can't afford it. ये जो क्वाइट यू नो स्टेटमेंट होता है, कभी-कभी हर जगह से स्टेटमेंट लिया गया है। In, investing is risky, money isn't everything, ये बोला है उन्होंने एक जगह पे। लेकिन वहीं पे रिच डैड, राइटर के रिच डैड ने क्या बोला? राइटर के रिच डैड ने बोला कि कितना फनी है ना कि लोग पूरी लाइफ काम करते रहते हैं, पैसों के लिए काम करते हैं, ऑफिस जाते हैं पैसों के लिए, और फिर ऐसा वो शो करने की कोशिश करते हैं कि यार मैं तो पैसे के लिए काम ही नहीं करता। सो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरा नाम धनंजय है, चैनल जो आप देख रहे हैं वो PhysiFin है, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। आ, इस पूरे आ, आज के वीडियो में हम लोग क्वाड्रेंट की बात करेंगे। क्वाड्रेंट अगर आप सब लोग साइंस जानते हो तो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस की तरह होता है, उसमें चार क्वाड्रेंट्स होते हैं, चार खाने होते हैं। तो आज हम उन चार क्वाड्रेंट्स की बात करने वाले हैं। इस चार क्वाड्रेंट में एस बी एस ई बी आई, आप चाहो तो सेबी से याद कर लो, जो हमारी रेगुलेटरी बॉडी होती है इंडिया में, तो आप उसे सेबी से याद कर लो। वैसे सीक्वेंस है एस ई बी आई, एकदम वही सीक्वेंस है। चारों क्वाड्रेंट में मुझे लगता है आपके स्क्रीन पे आ गया है। एस फॉर क्या होगा, ई से स्टार्ट करते, लेफ्ट हैंड क्वाड्रेंट की बात करते। ई का मतलब हुआ एम्प्लाई। अगर आप काम कर रहे हैं, ये जो क्वाड्रेंट की मैं बात करने वाला हूं आज ना, उसमें सभी लोग फॉल करेंगे। मतलब आप चाहे आपकी दुकान हो, आपके पास मे बी you know आप बिजनेस कर रहे हो बड़ा वाला, पाँच छः सौ लोग उसमें काम कर रहे हो, हो सकता है आप इन्वेस्टर हो, हो सकता है आप एक नौकरी शुदा इंसान हो, या हो सकता है मिक्स ऑफ ऑल हो, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि नौकरी वाला बंदा एक शॉप या एक कोई बिजनेस ओन ना कर रहा हो, हो सकता है उसकी कोई अर्निंग, एक एक्स्ट्रा अर्निंग है। तो ये जो चार क्वाड्रेंट है, इनमें इंडिविजुअली हम लोग जाएंगे और देखेंगे कि क्या चारों क्वाड्रेंट का मतलब है, किसमें हम ज़्यादा कमाई कर सकते हैं, कौन सा लॉस वाला है, क्या चारों में एक बंदा सूट कर सकता है, चारों एक बंदे के लिए बना है या चारों के लिए चार अलग-अलग बंदे चाहिए। क्या हम जब बचपन से ही हमारा माइंडसेट अलग हो जाता है कि हमें बिजनेस करना चाहिए, हमें नौकरी करना चाहिए, तो हमारा माइंडसेट क्या होता है थ्रू आउट हमारी लाइफ, इसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो एस ई बी आई से भी आप जानते हो। ई से स्टार्ट करता हूँ, left hand side, E for employee, यानी आप मे बी आप एक जॉब कर रहे हो आ, कमाने के लिए, ऑफकोर्स पैसा कमाने के लिए, आप किसी बंदे के यहाँ जॉब कर रहे हो या किसी कंपनी में काम कर रहे हो, तो पहली कैटेगरी हो गई एम्प्लाई की। ये एस फॉर है स्मॉल बिजनेस, सेल्फ एम्प्लॉयड। तो सेल्फ एम्प्लॉयड का मतलब होगा कि आप अपने लिए काम कर रहे हैं, आपकी दुकान है या कोई आप you know freelancer हैं, कुछ भी हो सकते हैं। तो एस फॉर स्मॉल बिजनेस या सेल्फ एम्प्लॉयड कह सकते हो आप। उसके बाद बी आता है, B for big business. Big business जिसमें 500 एम्प्लाई या उससे ज़्यादा हो या उसी के आसपास हो, कम भी हो चलेगा, तो एक बिग बिजनेस आ गया। आई मतलब इन्वेस्टर्स। इन्वेस्टर्स मतलब एक कैटेगरी ऐसे लोगों की होती है यार, वो खुद नहीं काम करते, उन वो अप, उनका पैसा उनके लिए काम करता है, लोग उनके लिए काम करते हैं, तो ये होता है आई। अब इन चार चीज़ों में आ, आपका डेफिनेटली you know आप कहीं ना कहीं लाई कर रहे होगे। फोर्थ वाला जो इन्वेस्टर है उसका मतलब पैसा पैसे को बना रहा है, तो उनके लिए उनका पैसा और पैसे लेके आ रहा है। अब चलो आ जाते हैं इन चारों क्वाड्रेंट को देख के आपके दिमाग में एक बात आई होगी यार कि कौन सा क्वाड्रेंट ज़्यादा पैसा देगा मुझे, कौन सा क्वाड्रेंट में रहना हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो मैं आपको बता दूं, चारों क्वाड्रेंट ऐसे हैं जिसमें आप बैंकरप्ट हो सकते हैं, चारों क्वाड्रेंट ऐसे हैं जिसमें आप बहुत अमीर हो सकते हैं। अब आपको लगेगा यार चारों क्वाड्रेंट अगर ऐसे हैं तो फिर तो हमारा कोई मतलब ही नहीं करता, हम किसी भी क्वाड्रेंट में रहें। बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि आप किसी भी क्वाड्रेंट पे रहो, कोई मतलब नहीं है, लेकिन सभी क्वाड्रेंट का जो you know rate है आपके ग्रो कराने का वो डिफर हो सकता है, क्योंकि है ही वो अलग अलग टेस्ट के।
अब हम लोग एक एक करके बात करेंगे। जो सारे क्वाड्रेंट हैं सभी का डिफरेंट टेस्ट है, सभी का डिफरेंट यू नो इनकम है। सक्सेस आप सारे से हो सकते हैं, वेल्दी सारे से हो सकते हैं, बट सबका टेस्ट अलग अलग है, सबका मेथडोलॉजी अलग अलग है, सब में अलग अलग स्किल सेट की ज़रूरत है, सब में अलग अलग परहैप्स एजुकेशन की भी ज़रूरत है। तो अगर ऐसा देखा जाए तो चारों डिफर करते हैं। बट एक एग्जांपल बता रहा हूँ जहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ही बंदा चारों पार्ट में पार्टिसिपेट कैसे कर सकता है। फॉर एग्जांपल एक डॉक्टर को ले लीजिए। डॉक्टर ने अपनी डिग्री ली, उसके बाद हो सकता है वो कहीं हॉस्पिटल में जॉब कर रहे हो तो ई कैटेगरी में आ गए। हो सकता है उन्होंने जॉब के साथ साथ शाम को इवनिंग में अपनी प्रैक्टिस करते हो तो सेल्फ एम्प्लॉयड हो गए, तो बी एस कैटेगरी में आ गए। हो सकता है उन्होंने एक बड़ा हॉस्पिटल खोल लिया हो जहाँ पे और सारे डॉक्टर्स हो। अब वहाँ पे भी दो सिनेरियो हो सकता है, वो खुद के लिए काम भी कर सकते हैं, उस हॉस्टल में वो बैठते हों, पेशेंट देखते हों, या हो सकता है कि वो उनके लिए लोग काम कर रहे हों, ऐसा भी हो सकता है। या फोर्थ हो सकता है ऐसा कि जहाँ पे उन्होंने किसी किसी और बिजनेस में इन्वेस्ट कर रखा हो। अरे Share में Investment भी तो आई कैटेगरी में आएगा, किसी कंपनी का Share ले रखा हो वो भी आई कैटेगरी में आ जाएगा। तो एक बंदा चारों तीन दो ऐसे क्वाड्रेंट पे आ सकता है। अब आपका ये एक जो एजम्पशन है कि कौन सा क्वाड्रेंट ज़्यादा पैसा देगा, ये बिल्कुल गलत बात है। ये किसी भी क्वाड्रेंट में आप पैसा कमा सकते हो। चलो इस पे हम लोग बात कर देते हैं। पैसा कमाने के लिए बेसिकली आपका स्किल सेट बहुत तगड़ा होना चाहिए, आपको Investment Strategy आनी चाहिए। आपने अपने चारों तरफ अगर आप नज़र दौड़ाए हो तो देखा होगा कि आपके चारों तरफ कई ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने सैलरी से ही बहुत पैसे बना लिए। मेरा एक खुद का दोस्त है, मेरे साथ था वो, और वो बंदा अपनी सैलरी का कुछ कुछ पार्ट शुरू से ही इन्वेस्ट कर रहा था। मैं 2002 से प्रोफेशनल लाइफ में हूँ, तो इससे पहले उसी टाइम का एक बंदा है और इस उसके पास आज की डेट में 10 से 15 करोड़ का लिक्विड मनी है। उसके बाद उसने छोटे-छोटे अपने you know कुछ और Investment कर रखे हैं और अभी भी वो बंदा नौकरी में है। नौकरी में उसकी सैलरी करीब 3-4 लाख पर मंथ है, बिकॉज जिस फील्ड में हम हैं वहाँ पे थोड़ा पैसा ठीक ठाक मिलता है। तो 4-5 लाख उसका अभी का सैलरी है पर मंथ का, और रिमेनिंग टाइम उसने सिर्फ और सिर्फ Investment से अपनी चीज़ों को बढ़ाया है। कभी भी उसने महंगे फ़ोन नहीं खरीदे, कभी भी उसने महंगी गाड़ी नहीं खरीदी ईएमआई पे, और अभी तक उसने लोन नहीं लिया। So these are the success month. और Being एम्प्लॉई उस बंदे ने अभी तक इतना वेल्थ बना लिया है। अब जरा 10-15 करोड़ जिसके पास लिक्विड मनी हो, आप सोच सकते हैं कि वो अगले टाइम में उसको कंपाउंड करके कितना ज़्यादा अर्न कर सकता है, परहैप्स आपके इमेजिनेशन से भी ज़्यादा। अगर वो छोटा मोटा बिजनेस करता तो भी उसके पास आज की डेट में शायद इतनी लिक्विड मनी नहीं होती। तो यानी आप Being एम्प्लॉई भी आ, आगे बढ़ सकते हो। और आपने ना जाने कितने बिजनेसमैन को देखा होगा जिनके बिजनेसेस थे वो बैंकरप्ट हो गए। कुछ लोग ने इन्वेस्ट किया, लालच में और ज़्यादा इन्वेस्ट किया, और ज़्यादा इन्वेस्ट किया और वो बैंकरप्ट हो गए। ऐसे मैं बहुत सारे एग्जाम्पल्स क्योंकि पढ़ता रहता हूँ, जानता हूँ। 1929 में यूएस में अक्टूबर में बेसिकली मार्केट क्रैश हो गया था, उसमें कई लोग फंसते चले गए और कुछ लोगों ने एकदम बैंकरप्सी पे आ गए, जबकि वो मिलीनियर थे। अगर आप कम आज की डेट में कम इन्फ्लेशन को नेट करके देखा जाए तो बिलियन डॉलर थे उनके पास, लेकिन वो बर्बाद हो गए। तो आप बहुत बड़े बिजनेसेस को भी बर्बाद होते देख सकते हो, बहुत ज़्यादा छोटी जॉब से भी आगे बढ़ते हुए देख सकते हो। किसी भी क्वाड्रेंट पे जाने से सक्सेस आपकी गारंटी नहीं होती है, मान के चलिएगा। सारे क्वाड्रेंट इक्वल नहीं है। तो अब मैं बताने वाला हूँ जो शुरू में मैंने कोट किया था, different father has different idea about the money. जैसे Rich डैड और पुअर डैड जो राइटर ने लिखा है, उनके पुअर डैड ने क्या बोला? उनके पुअर डैड ने बोला I am not that interested in money. उसके बाद बोला I will never be rich. उसके बाद बोला उन्होंने आई कांट अफोर्ड इट, किसी सामान को, किसी ऑब्जेक्ट को, किसी चीज़ों को। Investment is risky, money isn't everything. कई बार आप सुनते होंगे ना, कई लोग कहते हैं यार पैसा ही सब कुछ नहीं है। उसके बाद रिच डैड ने क्या बोला, उनका डिफरेंट ओपिनियन था। उन्होंने कहा कि money supports life, money life को सपोर्ट करती है। Of course life is everything, but उसको सपोर्ट करने के लिए मनी तो चाहिए ही चाहिए। He thought it's foolish to spend your whole life working for money and pretended that money is not so important. मतलब इसका मतलब ये हुआ कि पूरी लगे कितनी हंसी और मूर्खता की बात है कि हम पूरी लाइफ पैसे के लिए काम करते हैं और ये बताते हैं कि यार पैसा ही सब कुछ नहीं है। उन्होंने ये भी कहा life was more important than money, but the money was important for supporting life. Life को सपोर्ट करने के लिए मनी की ज़रूरत होती है। रिच डैड ने और क्या बोला, ही ऑफन रिच डैड ने कई बार बोला है you only have so many hours in a day and you can only work so hard. आप यही तो कर सकते हो, इससे ज़्यादा क्या कर सकते हो। So why work hard for money. हम पैसे मनी के लिए इतना हार्ड वर्क क्यों करें? Let our money work hard. उन्होंने कहा let to have money and people work for you. कुछ ऐसा करो जहां पे लोग आपके लिए काम करें and you can be free to do things that are important. उनके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या था, having lots of time to raise his kids. अब जरा ध्यान से सुनिएगा, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से क्या था। उन्होंने कहा आपके पास इतना पैसा होना चाहिए कि आप अपने बच्चों को प्यार से बड़ा कर पाए। आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे बड़े हो गए आपको पता भी नहीं चला? बहुत सारे लोग होंगे कि आप इतना अपने कामों में बिजी हो कि आपके बच्चे बड़े हो गए, आप कब बड़े हो गए आपको पता नहीं चला। और कभी-कभी आपको सोच के अफसोस होता है कि मेरा बच्चा बड़ा हो गया, मैं उसको प्यार से you know खिला नहीं पाया, मैं बा-, बाहर उसको ले ही नहीं जा पाया। कई बार आपको लगता है कि आ, यार हमें डोनेट करना चाहिए, हमें लाइफ में कुछ बहुत लोगों को सर्व करना चाहिए, सोसाइटी ने हमें एक अच्छी ज़िंदगी दी है, लेकिन आपके पास पैसा नहीं, आप कर नहीं पाते हो। कई बार ऐसा लगा होगा कि आपको कुछ लोगों की समाज के लिए जॉब स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी ला के देना चाहिए। आपको ऐसी कंपनी खड़ी करनी चाहिए जहाँ पे लोगों को, लोगों का यू नो एक सपना हो काम करने का।
आपको कई बार ऐसा लगता होगा कि आपको इतना पैसा होना चाहिए आप अपनी हेल्थ को ध्यान दे सकें, आपके पास इतना समय होना चाहिए, समय भी तो पैसा है, आपके पास इतना समय होना चाहिए कि आप अपने बारे में सोच सकें और अपने हेल्थ को केयर कर सकें, जो आप नहीं कर पाते हो मोस्ट ऑफ द टाइम अपने जॉब में। पूरी दुनिया को घूमो और पूरा वर्ल्ड टूर पे जाओ, लेकिन आप जा पाते हो क्या? नहीं जा पाते हो। तो बेसिकली इस पूरे एक्सरसाइज का मतलब यही है कि आप किसी भी क्वाड्रेंट पे हो, लेकिन अपने माइंड सेट से आप Investment को जिंदा करो, अपने माइंड सेट्स को इतना क्रिएटिव बनाओ कि वो आपका माइंड सेट ऐसा काम करे जिससे पैसा आपके लिए पैसा बना के लाए। कुछ भी कर सकते हैं स्टार्टिंग से आप, बहुत कॉमन सी बात है mutual fund, mutual fund, mutual fund, mutual fund, every जगह ये, हर जगह ये बात होती है। मैं कहूँगा आप gold में Investment करो, मैं कहूँगा आप सोवनियर gold लो जिसमें ढाई परसेंट का वैसे इंटरेस्ट बनता है, gold की वैल्यू भी बढ़ रही है। मैं कहता हूँ आप कहीं भी अपना एक डेफिनेट अमाउंट पार्क करो जो थोड़ा ग्रो करे, और ग्रोथ ऐसी होनी चाहिए जो इन्फ्लेशन को बीट करे, जो महंगाई को बीट करे, क्योंकि आज आपका सौ रुपया जो है वो अगले दिन, अगले साल सौ नहीं रहेगा। जो सामान आप सौ रुपये का आज खरीद रहे हैं, अगले साल वो सौ रुपये में नहीं मिलेगा, वो एक सौ पाँच रुपये मिलेगा, एक सौ दस रुपये मिलेगा, कुछ कुछ तो एक सौ पंद्रह रुपये मिलेगा। तो आपका पैसा अगर आपने सौ रुपया कहीं डाला और एक सौ चार रुपया, एक सौ तीन रुपया हुआ वो बढ़ के, तो आप तो लॉस में हो, आपका पैसा घट गया। तो आप अपने पैसे को ग्रो कराइए। अपने देखो, खर्चा किसी का कम नहीं होता। खर्चा कम करना मतलब कई बार आपको खुद को लगेगा कि कंजूसी हो रही है यार, इतना ज़्यादा कंजूसी ठीक नहीं है। खर्चा किसी का कम नहीं होता, लेकिन याद रखिएगा अगर आप इनकम अपने बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो आप कुछ टाइम के बाद ये जो रिच डैड वाली फिलॉसफी है इसमें आ सकते हैं। और रिच डैड की फिलॉसफी बिल्कुल प्रैक्टिकल है। हम कितना भी नो प्रिटेंड करें, देखने कहने की कोशिश करें, अरे यार ये सब तो बकवास की बातें हैं, ऐसा नहीं होता, लेकिन एक्चुअल में ऐसा ही होता है। ये बुक ऐसी है जिससे हम बहुत सारी सीख ले सकते हैं। सो मैं रिकमेंड करूंगा सब लोग पढ़िए। क्वाड्रेंट और बाकी चीज़ों से मैं और वीडियो लेके आऊँगा। तब तक के लिए thank you very much, bye bye. I hope कुछ ना कुछ आपके दिमाग में इग्निशन हुआ होगा, आग लगी होगी, जो आप जाएंगे और रीथिंक करेंगे अपनी जो Investment Strategy है उसको। Thank you very much, bye bye, take care.